खबर मध्य प्रदेश के रीवा जिले से है, जहां पुलिस ने साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया है, जिनकी तलाशी लेने पर सत्ताईस नग एटीएम कार्ड बरामद हुए हैं। पकड़े गए आरोपियों में दिनेश साहू निवासी सलैया थाना मझौली जिला सीधी और हरिओम शुक्ला पिता शेष मणि शुक्ला निवासी मझौली जिला सीधी शामिल है। दरअसल चौदह दिसंबर को सामान तिराहा स्थित एटीएम के पास दो संदेहास्पद व्यक्तियों के खड़े होने की सूचना मिली थी, जिसके बाद पुलिस ने दोनों व्यक्तियों को घेराबंदी कर पकड़ा और पूछताछ की तो पूरे मामले का खुलासा हुआ है, जिनकी तलाशी लेने पर अलग अलग बैंकों के एटीएम कार्ड बरामद हुए हैं। पूछताछ में आरोपियों ने बताया कि एटीएम बूथ में जाकर ग्राहकों के पासवर्ड देखकर धक्का लगाकर फंसाते थे और एटीएम बदलकर ग्राहक को उसी बैंक से संबंधित दूसरा एटीएम कार्ड देते थे। दूसरे एटीएम बूथ में जाकर रकम निकालकर चंपत हो जाते थे। ग्राहक की तलाश के दौरान ही पुलिस की गिरफ्त में आ गए। पकड़े गए आरोपियों के खिलाफ सामान पुलिस ने धोखाधड़ी का मामला दर्ज किया है। बताया जाता है कि आरोपी पहले भी पकड़े जा चुके हैं और वर्तमान में जमानत पर थे। आइए सुनाते हैं पूरे मामले को लेकर पुलिस ने क्या खुलासा किया है।
कल एक एटीएम का गिरोह पकड़ा गया है। ये ओम दिनेश साहू पिता लालमन साहू हैं और हरिओम शुक्ला पिता शेषमणि शुक्ला, ये मझौली सीधी के रहने वाले हैं। इनका काम एटीएमों में जाकर के पीछे खड़े होना और जो कस्टमर जो एटीएम धारक है वो यदि पढ़े लिखे कम होते हैं या उनको एटीएम निकालने में, एटीएम से पैसे निकालने में असुविधा होती है, समझ नहीं पाते प्रॉपर मशीन को ऑपरेट करना, तो ऐसे लोगों की मदद करते हैं वो और अपने साथ उसी बैंक के एटीएम अपने पास रखे रहते हैं और उनका एटीएम चेंज कर लेते हैं मदद करने के नाम से, और उनके कोड को या तो उनसे पूछ लेते हैं या कोड डायल करते समय उसको देख लेते हैं और चेंज करने के बाद इसी एटीएम को ले जाके दूसरे एटीएम काउंटर पे उस मशीन से ऑपरेट करके उनके पैसे निकाल लेते थे। ये घटनाएं लगातार हो रही थी, पुलिस जो है इनके तलाश में थी। कल जो है सामान में जहां एटीएम काउंटर है वहां पे ये लोग पुलिस के निशाने में थे और पुलिस ने इनको धर दबोचा। ये एटीएम के साथ धोखाधड़ी करने का प्रयास कर रहे थे, उसी समय पकड़े गए। इनकी तलाशी ली गई तो इनके पास से सत्ताईस एटीएम मिले और वो एटीएम विभिन्न बैंकों के थे। पूछताछ करने में पता चला कि ये काफ़ी दिनों से ये काम कर रहा है और इसमें दिनेश साहू जो है ये मझौली ये सीधी कोतवाली में इसके खिलाफ एटीएम की धोखाधड़ी का मुकदमा भी पहले कायम हो चुका है और ये उसमें गिरफ्तार होकर जेल भी जा चुके हैं। तो इन इनसे जब एटीएम बरामद हुआ और पिछले आवेदकों की शिकायतकर्ताओं की जो पड़ताल की गई तो उसमें एक जो है चौदह तारीख को दिसंबर में एक ए टी एम धारक से ने आ, क्या बोलते हैं नवंबर में इनने ए टी एम ले करके और उनसे साथ फ्रॉड किया था।
नवंबर।
उसकी घटना का जो है खुलासा हुआ है और उनका ए टी एम इनसे बरामद भी हुआ है। इसी तरह एक घटना जो है अमैया में हुई है, वो चौबीस ग्यारह को हुई है। उसमें भी उनका ए टी एम जो इनने चेंज कर लिया था धोखा दे करके, वो ए टी एम भी उनसे बरामद हुआ है और उनने पैसा निकालना स्वीकार किया है। अभी उनसे पूछताछ की जा रही है। अभी हम उनका जो है दो दिन का पुलिस रिमांड मिला हुआ है।
पुलिस रिमांड दो दिन का मिला।
अब इस रिमांड में हम और भी कार्रवाइयाँ करेंगे इनसे। इनके पूछताछ में ये भी पता चला है कि ये सीधी, सतना, रीवा इस तरह घूम फिर करके इसी तरह का लोगों को जाल में फंसा करके और फोर्जरी करके उनके ए टी एम ले करके उनके बैंक अकाउंटों से पैसा निकालते हैं।
ये आने जाने के लिए कौन सा वाहन यूज करते थे?
दो पहिया
दो पहिया वाहन, मोटरसाइकिल, उनकी खुद की मोटरसाइकिल है जिसका उपयोग है वो उसको जब्त किया गया है।
जब्त किया
सर इनके सहयोगियों
इनकी गैंग में कितने लोग और बाहर के कई लोग जुड़े, कुछ पूछताछ में सामने आया है?
अभी ये पूछताछ का विषय है। अभी हमने पुलिस रिमांड इसीलिए लिया है दो दिन का। अब इनसे हमने पूछताछ करके इनके साथीदारों का पता लगाना है और कहाँ कहाँ तक इनने अपराध किया है, कौन कौन से मामले हैं, इसकी पड़ताल अभी की जाना है।
सर अभी कल ही कल ही सिविल लाइन थाने में एक मामला आया था जिसमें इसी तरह के ए टी एम फ्रॉड किया गया है और ये एक दिन पहले ही एक दिन बाद ही ये आरोपी गिरफ्तार हुए हैं।
ये पीड़ित पक्षों का भी पता चला है।
तो इनसे को अभी।
अभी जो ये घटना आप बता रहे हैं, इस घटना के संबंध में भी उनसे पूछताछ की जाएगी और वो ए टी एम यदि उनके साथ बरामद होगा या वो इस बात को स्वीकार करते हैं तो उनके पैसा इत्यादि की बरामदगी की कार्रवाई की जाएगी। ब्लैंक ए टी एम नहीं था, ये ए टी एम ऐसे ही उठा के ले आते हैं, चुराया हुआ ए टी एम है, निकाला हुआ ए टी एम है, अब बदला हुआ ए टी एम है, वो इस तरह का ए टी एम है। ताकि कई ए टी एम में जो ए टी एम के नंबर होते हैं, पिन होता है वो और नाम जनरली हम पढ़ते नहीं, हम तो केवल देखते हैं कि ये एस बी आई का ए टी एम है या बी ओ आई का ए टी एम है, किसका ए टी एम है, बस इतना बार हम देखते हैं और अपने पास जेब में रख लेते हैं, क्योंकि सब ए टी एम हर बैंक का अपना ए टी एम सामान्य होता है, तो लोग इतना ध्यान नहीं रखते कि हमने जो ए टी एम लिया है ये बदला गया कि नहीं बदला गया।
सर, जिनका ए टी एम था उनसे भी क्या संपर्क हो पाया है?
कर।
हाँ हाँ निश्चित उनसे बातचीत हुई है और उनको पहचान भी कराई गई है उनसे।